है कि है लो है यह जैसे कि आप सभी को पता है कि एससे इस्टैनों ग्राफर सी एंडे 2022 नोटिफिकेशन आ गया तो हम इसी नोटिफिकेशन के बारे में पूरे डीटेल से जानकरी लेने वाले हैं कि हम इसके मतलब हमारी क्या है requirements है 12 के बाद हम इसको अप्लाइ कर सकते हैं नहीं कर सकते सेकंड कोश्चन कि इसमें हम इंग्लिस मेडियम चूज करते हैं फिर इंग्लिस कोई भी एक करना है तो कौन से चूज करना है कौन सी शॉट है हमारे लिए इजी होती है ठीक है हम पूरे डिटेल नॉलिज पढ़न करने वाले से प्लेज बांड इसके फिर इसको प्रोसे चो होता है फ्ला फ joue हुटा फिर मिसको कैसे करें गE ंध इस विडियो है अप घ्था जनी है मोई है तो dweltES का केफले कर सकते हैं नहीं कर सकते ह। हम इसके लिए हिंदी बहें या इंग्छिन ठीक है और इसमें एज की कितनी है कि Minimum और Maximum Age कितनी ही होनी ची है हमारे पास ठी है और फिर हम इस form को so जाया पिसने का आपको सब सिखाने वाले की आपको form में कौन साह सब्शिंध कना है सियंगन गरिख्ण क्या यह इसी चाइब करते हैं व्ने इसके लिए जो हमारे पास minimum requirement होती है education qualification वो 12 होती है हम 12 के बाद इसमें भर सकते हैं ठीक है अब फिर बात करते हैं कि short hand हमको कौन सी बननी है यह में option option number 10-12 in which he is asking director medium of skill medium of a skill तो यहां पर आपको दो option मिलने वाले हैं या तो हिंदी और English ठीक है तो आप जिस भी language में short hand करते हैं वैदा it is Hindi और English आप वही हाँ पर चूज करना है ठीक है अच्छोड़ा discussion इसी पर कर लेते हैं कि सो शॉट हैंड कौन सी इजी होती है हिंदी और English ठीक है तो देखो हिंदी और English कुछ नहीं दोनों ही हमारे पास कैसी ही लेंग्वेज होती है तो मेली जो हमारी बैक्ट्राउंड में लेंग्वेज इस्ट्ट्रोंग है मालने जी हमारी इंग्लिज्पर अच्छी चंद है आई है या फिर हमारी हिंदी पर अच्छी है तो हमारे हमको जोनच यह डिशी चाहिए जिसमें हमारे स्पयल mejorar इसमिस स्बेसिक ही कम होती है वहीं हमको कौन को बोडस है या फिर इन अथर वोड वोडस है in which your medium is Hindi तो आपको Hindi Stano भन जी है नहीं हो सकते है कि आप U.P के एंग्ली आपके इंग्लिस है है सपलीं मिस्टेक्स नहीं होती है diferen remo तो आपके English को prefer कर सकते हैं चीक है तो इसकिल दोनों ही क्योंकि इनमें दोनों का basic जो होता है वो लगवक basic same होता है process पूरा जितनी महने तो आपको basic learn करने पर English में चाहिए उतनी ही आपको हिंदी में चाहिए बट दोनों में फिर भी एक preference अगर हम देखते हैं तो हम इंग्लिस को जादे देते हैं अब इंग्लिस को preference क्यों देते हैं देखो इंग्लिस का जो यूनिवर्सल हमारे पास keyword होता है keyword layout होती है इसका एक keyword होता है इंग्लिस का कहीं भी चले आओ या किसी भी software पर tapping करो तो इंग्लिस का software only one होता है वर जब हम बात करते हैं हिंदी के लिए तो हिंदी के पास हिंदी में हमारे पास बहुत सारे options होते हैं बहुत सारे फॉंट इसमें एविलेवल फॉंट स्टैपिंग फॉंट जैसे कि हमारे पास इसमाता कुरूती कुरूती देप बहुत जादा पॉपुलर 10 11 15 ठीक फिर इसी में एक सेकेंड ले आउट आ जाती मंगल मंगल के अंदर भी भूस सारे सब फोंट से इसके अंदर जैसे cb i रेमिंटर गेल तुम गेल लिख लेते ओली फिनेस्ट इनिस्क्रेप्ट में लिख पॉपुलर तो यह तीन ही चलते हैं cb i गेल और इनिस्क्रेप्ट और भी बहुत सारे इसमें इंदर हमारे पास ऑप्शन होते हैं तो अगर हमारा हमारा एक साइड इफेक्स क्या है अगर हम इंदी की शॉट हैं करते हैं कि किसी किसी डिपार्टमेंट तो हमको पर्टिलाइस करते हैं वो कि हमको कुरूति देव टैन ही चाहिए जैसे एक बेकेंसी निकली हुई है इंकमिंग जैसे यूपी पीसी इसको पर एक डिटेल्ड वेड़ पूरी शोट कर देंगे से आप इसको वाच कर ले ना तो इसमें मांगा गया है इस टैनों के लिए कि हमारे पास सिर्फ हमको शॉट हैंड चाहिए वो मेडियम ओफ स्किल हिंदी और हिंदी के अंदर भी आप जिसमें आपका जो भी लन की है अगर आपने इंडिस्क्रिप्ट प्रिपेर किया तो आप इंडिस्क्रिप्ट भी कर सकते हैं चूज और कुरूति देप 10 है तो आपका 10 भी कर सकते हैं तो थोड़ा साइड इफेक्ट हिंदी शोट हैंड का यही आ जाता है कि डिपार् प्रिप्लम्स आती है तो यह सब साइड इफेक्स इंग्लीज की नहीं है क्योंकि यूनिवर्स एक ही की वोड़ है जो हमारा लेयाउट होती है सिर्फ इसमें सिर्फ क्या है हमारे पास 626 से अल्फवेट से और वो भी हमारे की वोड़ के उपर शो होते है ना हिंदी की सबस करते हैं माली जागर हम टाइपिंग स्टाइट करते हैं कि हमको कुरूती देख करना चाहिए निस्क्रिप्ट या मंगल तो इसमें सबसे बैस जो फॉन्ट होता है हमारे पास इनिस्क्रिप्ट क्योंकि इसमें नो कोड कोई भी कोड यूज नहीं होता यह माली जैसे अपने आपके के लिए और डाउट के हम हिंदी का करना चाहिए शौट है या फिर इंगलिस कि आप दोनों कर सकते हैं जिस पर आपके लेंग विज पर कमांड है चीह है तो हमारे कोश्ण के लिए हो गया कि हम इसको हिंडी से अपल्लाई करें या इंगलिस से लेकिन हाँ चूस करत अभी अगर हम करते हैं हिंदी की तो हमको फाइंडरी इस इन्ग in वह गोगा है कि फिलब किस असमे अमधेम धेम हो अग्लिस में ठीक है तो आई थिन आपके यह डाउट तो किलीर ओंग यो चलो फिर नंग चल्ए criticism इसको थोड़ा डिफ्रेंस देख लेते हैं कि C और D के अंदर डिफ्रेंस क्या होता है प्राइटी हमको किसको देनी चाहिए ठीक है तो देखा था इस्टैनो ग्राफर C और D ये दो ग्रेट के नामें हमारा नो ग्रेट वर्ड को छुपाया है है हम पर सिर्फ डारेट बोल द की रिक्वार्मेंट्स क्यों होती है दोनों का ही पेपर जो है रिटन पेपर दोनों का कमबाइन होता है दोनों के लिए एक ही पेपर होता है सिंगल पेपर दोनों का कमबाइन होता है चलो रिटन पेपर भी देख लेते हैं कि रिटन में आता क्या है जो हमारा प्री होता है वह हमारा रिटन पेपर होता है टायर वन जिसको हम बोल देते हैं यह होता है हमारा CBT basis मतलब computer based test इसके अंदर आते हमारे पास total 200 questions और जो ओवल और मार्क्स होते है हमारे वी maximum marks के दिने होते 200 मतलब one marks for each question ठीक है अभी 200 questions किस किस चीज़ के आते हैं तो इसमा आती है अपने पास reasoning GK and English reasoning GK English अब बात करते हैं सर रिजनिंग कितने questions आते हैं तो reasoning क्या आते है 50 questions 50 marks GK 50 questions 50 marks English English आती है हमारे 100 questions 100 marks क्या क्या सर इसमें मैच साथी है नो तो इसके अंदर हमारे मैच नहीं आती है तो सबसे अच्छी आफी golden opportunity होती है और students के लिए जिनको मतलब मैच्स पसंद नहीं या फिजिसको मैच्स नहीं आती है तो सबसे बैस्ट चांस होता है हमारे पास मैच्स नहीं requirement होती है दूसरी चीज़ सबसे अच्छी पोस्ट है यही पोस्ट है जिसको हम 12 आफ्टर 12 मिनिस्ट्री में बैठने का जो एक वे जेक रास्ता है वह ही है ऐसे सिस्टानोग्राफर कि हम इससे डायरेक्ट वैल्थ के बाद कहां पर बैट सकते हैं मिनिस्ट्री के अंदर ठीक है तो उसका प्रोसेस क्यों होता है आई सीखते है हम ने सीखता कि ग्रेट C और D के लिए के लिए combined paper होता है written paper जो 200 questions होते है यह 50 questions reasoning 50 gk and 50 English में divided होता है ठीक है अब merit कैसा होते है देखो इनका combined paper होता है तो merit लगती है overall 200 marks के उपर 200 मार्ट पर माल लेजा आपकी परी मेरिट लए गिया 130, 4D और सीम इसी में लगती है माल लेजे 140 या फिर 145 एपरोक्स यह मेरिट फिक्स नहीं होती कि हमारी लगवा इतनी लगती है सन्ने तो इतना वताया था इतनी चली हम मेरिट का कोई प्रेडिक्शन नहीं कर रहे हैं सिर पर इजी आए गया तो क्यों होता फिर यह मेरिट बाउंस कर जाती है उपर लेकर होता क्या है थोड़ा सा लगवक दोनों के बीच में 5-10 मार्ट का फरुक होता है हम जन्रल के टॉपिक पर बात करेंगे सिर्फ ठीक है तो मतलब क्योंता माल लेजे 200 पेपर का दो कॉशन हो होते ही है तो मेरिट हमारी लगी डी के लिए 130 एंट सी के लिए 150 तो आइधिंग ये तो नोट डान होगे ना अपका समझा आ गया होगे तो ना इसको एरेस करते हैं तो अब माल लिजे कोई स्टुटेंट है जिसके आते हैं 50 मार्क्स जिसना चीप ये 150 मार्क्स तो इसके प आपियर जब होता है ना तो ये दोनों की स्किल देता है ग्रेट सी ओ ग्रेट डी दोनों के लिए बट एक इस ट्रेंट है जिसके मार्क्स आते हैं इस से 145 से कम माल लिज उसके आते 144 और या फिर हम ऐसी देख लेते हैं बिलोग 144 तो ये आउनली अपियर किसम हुआ इस ए है नहीं करेंगा तो ये माल लिज आगर हमारे रिटेन में अच्छे नंबर आते हैं अच्छे नंबर शिक्योर कर जाते हैं तो हमारे पास एक एक्साम से दो उप्षिन्स खूल जाते है ग्रेट सी के लिए और ग्रेड डी के लिए C और D में के difference होता है अभी हम आगे देखने वाले अभी हम सिर्फ इतने समझते हैं तो चलो अब difference C और D में है के हमारे पास तो हमने समझ लिया कि paper कैसे होना इसका और merit का वेसिस क्या होता है देखो जो डी होते है इसको बोलते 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 है इसको बोलत किए अगर हम बात करते हैं स्टेरों ग्रेटि के लिए तो इसके लिए की के लिए रिखाइमेंट होती है किद्टी वर्ड पर मिनूट मत्लाब हम को जो देक्टेशन मिलने वाला है वह डी बॉर्ट केर गृ मिलेगा और हम सी की बात करते हैं तो चम現 एंदेर्ब़र्स ऐ्टधिकए अब वोलने कितनी मिन्टे दिरेशिन होगी ऐस की त्रेशन फुचाल इसके लिए अफي डिक्टिटेशन तॉ हमारे दिरेशन होती है इसकी तैन्ड मिनट्स 10 minutes on code D के लिए और 20 minutes होते हैं सी के लिए के लिए के लिए बात करते हैं वर्स कितना होते ओलोर टोटल वर्स कितना होते हमारे पास तो टोटल वर्स अगर हम देखते हैं फॉर इस्टानों ग्राफर दी तो टै एक टी इंटो टैन इस वेल टू 800 words something something 800 words and for C 1000 words ठीक है तो हमारे पास अगर हम बात करते हैं कि इन दोनों की कि हमारे पास SSC में C और D के लिए कितना कितने words होते हैं तो हमारे पास पैसे जोता है प् verd आर्टाइट्ches वाले के लिए our sweet or C वाले के लिए हमारे पास हजार वरuben हरे हम बात करते हैं कि कि हमको इसमें कितना अकितना टाइम मिलता है इनको ट्रांसलेशं के लिए सेGER तो ट्र्सलेशन के लिए हमें को मिलता है अगर बात करते हैं कि यहाप लेतना थोड़ा is live here at the time time rapper for Hindi shorthand or either English is I'm dekhtin grade D के लिए or grade C के लिए अगर हम बात करते हिंदी वालो के लिए है तो हिंदी वालों के लिए मिलते हमको 65 minutes for day और अगर हम बात करते हैं C के लिए तो C के लिए मिलते हमको 50 minutes 55 minutes ठीक है डिक्टेशन दोनों को 10-10 minutes होने वाला है डिक्टेशन टैनी मिनट को होगा लेकिन टाइपिंग के लिए टाइपिंग टाइपिंग चोड़का हम ट्रांसलेटिंग लिए जम शॉट्हें लिए उसको ट्रांसलेट करने के लिए हमको कितना टाइम मिलने वाला है हिंदी बालों के लिए डी के लिए 65 minutes और सी बाले के लिए 55 minutes और हम बात करते हैं इंगलिस के लिए तो इंगलिस के लिए हमको मिलते हैं grade D के लिए 50 minutes and for grade C 40 minutes इतने टाइम में हमको यह ट्रांसलेट करना होता है पूरा अपना पैसे जो हम लेक्ते हैं दोनों को ही वर्ड में two х rapat वर्ड कम है लेकिन ॉकल प्षाल है लेकिन हम हम सी तरफ जाते थो सी में वर्ट इंकरी म forskts होते है और टेम णिसोते हैं लेकिन पस्केल की बात कर लेते डोनों की भेश्कें तुमिए यहां पर देख लेगा है पेस के तो हमें दी में मिलता है लगवग जो इन हैंड हमारी से लिए आती है वो लगवग 50,000 35,000 के मतलब 35,000 से ज्यादा हमारे इन हैंड आती है आफ्टार ओल डिटक्शिंस सी के लिए सी के लिए लगवग आती है अपनी 45,000 के लिए क्वालिफाइब करते हैं तो दी में मिलती है हमको 35,000 और सी में मिलते हमको 45,000 के अगर हम इसकी वर्किंग आवर देखते हैं या फिर वर्किंग डेस देखते हैं तो वर्किंग डेव था अपने इसके में मंडे टु फराइडिया मंडे टु फ्राइडिया मतला हमार पास यहां फर दो होलिटे होते हैं सेटर्ड़े अ संधे अ हाल वा करा वा होखै के व्यम्हें ah उसके यादब पोस्टिंग बात करते है तो पॉस्टिंग होते है ऑल अवर इिंडिया इंडिया के इंदर सली जितने भी हमारे देपार्ट्मेंट्स या मिनिस्टी चीज है जो हमारे सेंटर गवर्मेंट के थ्रूर रन होती है तो उसी में हम सभी को वही डिपार्टमेंट समको इनको पॉस्टिंग में मिलते हैं ठीक है तो आइधिंग आप सब कुछ किलिए होगा कि शोट हैंड हमको कौन सी करनी चाहिए हिंदिया इंगलिस फिर दूसली इ लेकिन डी वाला होता ही इस तैनों जिसको इस टानोग्राफर वहता है और लंगला होता हमारा पी ये एक शर्क्रावी ने काल्यां को एंग डिपार्मेंट को शाथ होती है उन सभी मेंग पोस्टिंग होती है इसके हैं तो इसके ऐसा अपने पास अपना नोटिफिकेशन आ गया है तो आपको आई तिंग आप तो सब कुछ क्लियर हो गया होगा है कि क्या चीज़ होती है कैसे तो आई यह स्टार्ट करते हैं कि हमको फॉर्म एपलाई कैसे गाना है